पांच अगस का दिन भारत के लिए बहुत ही शुब दिन है आर्टिकल 370 और 35A की अब्रोगेशन पिछले साल आज ही के दिन हुई और ये एक ऐसा शुब दिन है कि जिसमें अब राम मंदर की जो बुनियादें है वो भी रखी जा रही है और एक और शुब इसमें बात ये शामल हो गई के भारत के एक महान फिल्म परड्यूसर फिल्म एक्टर ने एक बहुत ही बड़िया फिल्म बनाई है कश्मीर दा फाइनल रेजलोशन भारत फिल्म इंडस्टी की ये फिल्म एक तरह से खराजे तहसीन को जो भारत की सरकार ने एक साल पहले लिया मेरे साथ इस वक्त भारत फिल्म इंडस्टी से मौंबे से जुड़े हुए है युवराज कुमार जी जो बहुत ही बड़िया फिल्म डारेक्टर है परड्यूसर है और एक्टर है कंची की M ту जुगे मारण इंडस्टी दुगर श्री इसे तार्दीय ऑफिल्म आँजाए यार्गमो घ्यल्म ठॉचे मंबार्की मंद्डेर लो जीम भारक तर्दीय अधर ने आandट ड्रौ। मेरे तल से तिरे तल को बतार पहुतार को तकलतीय आय। दार लेग हो जाताई याद ची मुबारत रणिमार रणिमेर लो ची मुबारत रणिमार रणिमेर लो दोहल करके पटी है श्रिंगार केसी दन तो बजा जनाई के पंगार ची मुबारत रणिमार रणिमेर लो ची मुबारत रणिमार रणिमेर लो जी मुबारका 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 मुबारको तेरा करता है वो इंतजार उरीद पे सवार बत से करता है प्यार अच्छी मुबार्क रणिमार ले लो अच्छी मुबार्क रणिमार ले लो जिनी सोगों तकी बंगे बंगे अच्छी मुबार्क रणिमार ले लो जिनी मुबार्क रणिमार ले लो मुबार्क र judgment मुबार्क रणिमार्क रिव सहाँ वेलकम युवराज भाई कैसे हैं आप इतनी खुशखबरियां शामल हो रही है कि आपकी फिल्म भी उसमें शामल होगी कैसा लग रहा है इस शुब दिन के मौका पर आपको जी ताहिर गुराज जी इस वेरी हिस्टॉरिक डे हमारे लिए नॉट उली फॉर इंडिया लेकिन ये सारे इंडियन सबकॉंटिनेंट के लिए इंडियन सबकॉंटिनेंट हमारा इतना डिवर्स है के यूज इस अगुर नुज फॉर एवरी बड़ी हर एक रिलिजिन जो अवाजे थी जो जनुएन आवाजे थी अपिलेशन मोन अगार इंडियन जो आवाजे उष्या इंडियन के लिए नुज आवाजे बहर कर आजारी है ऑर आपने अशे कहा के हमारा अजो इंडिन सबकॉंटिनेंट हो महान है हम तो, just we are the citizens, I don't think so, I am Mahan, but definitely our region is very historic and Mahan, and you know we are such an old civilization, so this 5th August is very important for all of us, and जैसे मैं आपको बोला, यह मासिस का जो ड्रीम था, जो उनकी रियल आवाजे थी, इस पर डिसिजन हुआ है, और आगे एक बहुत बहुतरी फ्यूटर लगता है, बिल्कुल आपने दुरस कहा, यह बताईए है कि इस फिल्म में कश्मीर दा फाइनल रेजोलूशन, यह फिल जो एक मैसेज है, वो क्या है? So Tahir Gura Ji, पहले मैं आपको मेरी हिस्टी बताना चाहूंगा. जी, जी, प्लीज. मैं और जो मेरी टीम है, especially India से, जो फिल्मेकिंग टीम है, we are a new breed of filmmakers. सारे जो, you can say, team, entire team, story writers, script writers, actors, you know, we have taken this profession very seriously. हमने हमारे जिंदी के बहुत साल दिये हैं, फिल्मेकिं सीखने में. And it's a collective dream, I must say, that our film cast and crew over team is more than 600 people. And our collective effort is to make world class cinema. And cinema not only for entertainment, लेकिंगे एक ऐसा सिनमा जो कुछ नई चीज़े दिखाएंगी लोगों को. Plus at the same time, एक एहम पुर्मी सौफ करेंगी. इस dream से हमने एक में का सोच चार साथ पहले. आपने इससे पहले भी एक फिल्म बनाई यवराजजी, वो भी एक बहुत ही बड़ी काम्याबी थी. ISIS को एक्सपोज किया. अब कश्मीर पे आपने जो फिल्म बनाई ये तो मैं कहूंगा कि इसमें जरूर आपने जो वहां पे जहादी activities हो रही थी, उनको भी एक्सपोज किया होगा. तो क्या हम expect करते हैं कि जब हमारे दर्शे की फिल्म देखेंगे तो आप ने उस सारे जहाद को expose किया है वहां पे? जब मैं और जो फिल्म की writer है Miss Sonal Share जो एक कश्मीरी पंडित है, जब हम ये फिल्म की research कर रहे थे, of course हमारे बहुत sources होते थे. कश्मीर के लोकल मुसलिम्स, कश्मीरी पंडित्स, और इवन आर्मी, और कश्मीर के अवाम जिसको हम पर्सनल इंटर्व्यू, और डेफिनिटली आपके शोर्स, ताहिर गोराजी. आप, you know, I told you, four years back, हम नहीं start किया थे प्रजेक्ट, you know, लिखना. Four years back, people were not debating Kashmir so well and openly. आप और आपके तीम जर्थे. Thank you. And I still love the length of your programs. Two hours, two and a half hours, you know, ऐसे नहीं था कि 30 मिनिट्स में एक discussion करना है. युवराज भाई, ये फिल्म कब release हो रही है, चुके हमारे दर्शकों को तो इसका शिदत से इंतजार है? युवराज आपको बताया के अभी तो, I think in the next 10 days हमारी फिल्म रेडी हो जाएगी. और उसके बाद, अफकोस ये COVID का मसला तो चल रहा है. तो release, you know, is a question mark. In the sense, theaters तो चल नहीं रहे हैं आपे, इंडिया में. और आजकल बहुत सारी फिल्म OTT platform पे release हो रही है. तो जो हमारे distributors हैं वो call लेंगे, लेकिन वो जरूर चाहेंगी कि वो एक masses तक पहुचे as soon as possible. और आजकी रिलीस करने का सोचते हैं या बाद में सोचेंगे? ताइब राजी ये call तो फिल्म के distributors लेंगे. आपको क्या लगता है कि इस फिल्म से भारत की जो film industry है, उसका जो trend है, वो किस तरह चेंज होगा? चुके जो मैंने इसका trailer देखा और जो एक गाना देखा, मुझे तो बहुत ही ये different किसम का इसमें से touch मिलता है. ये अप्रिशेटिंग आरेफ़स, ताइसा कि अगाना थे क्या है. वैसे में अल्मोस्ट मेरी सारी टीम ने प्लेज लिया है कि जो इंडिया की film जो film इंडिया से आयेगी, इट हैज तो बी वर्ल्ल क्लास. आर्टिकल 370 की एब्रोगेशन के कांटेक्स में ये जो फिल्म अब रिलीस होगी, रिलीस वाकिए कोविट के जमाने में उस तरह तो नहीं हो सकती, जिस तरह फिल्म में हुआ करती हैं. लेकिन जो आपके दर्शे कैनिडा में, अमरीका में, यॉरप में पैठे हुए हैं, वो इस फिल्म को कैसे देख सकेंगे? ताहिर गुराची, अगर ये OTT प्लाटफॉम रिलीस होगी, तो यॉन इस वर्ड़ वाइट, और रिलीस होगी, तो इस फिल्म में आप भी हीरो के तौर पर काम करते हैं, तो आपकी इन्वाल्मेंट बहुत परसनल है, फिल्में, आपको कैसा लगा इस फिल्म में इतने डिफरेंट डिमेंशन से काम करने के हावाले से, डिरेक्शन भी है, प्रोड़क्शन भी है, एक्टिंग भी है, तो ये इन्वाल्मेंट आपको कैसी लगे है? इस गिव मैसे अथिए लगे हैं, तो जो राइटिंग भी है, जो डिरेक्शन भाट है, उस एक रही चीजे वर्लड्स तरीके से दिखाना, जो मुरी ट्रेनिग है, मैं गौन जो से राइट कर सकता हूं, जो टो डिरेक्शन गर्स को आपको काम कम ब्री तो ये अंशन है, इ और ये दस लोग are completely dedicated to the project day in, day out. I'll tell you something, Tahir Gura Ji. I met my wife, who is a Kashmiri Pandit. And we got married during the project. That's how involved I am, you know, in the subject, the project. And I also met your wife's role in the trailer and the different interviews. I watched it and listened to it. And we also know that this film can also be joined by Canada. So how did you think this idea came from? Tahir Gura Ji, thanks for your show. Thank you. You were sitting in Canada and discussing in Kashmir, you know. So my writer had a sonal share. So that was the idea that, oh, you know, there are NRIs, you know. There are Kashmiris who are living abroad, you know. And those people are discussing in the middle of the day, you know. Because, obviously, they want Kashmir to develop. They want to come back to Kashmir. It goes to your show. This is the inspiration that there is a family that has migrated to Canada. And there is Kashmiri Diaspora. These people come together on weekends. They discuss on the issues of Kashmir, you know. And that's what Rippi is my wife. She's playing the role of Ms. Shirin. She's grown up with these discussions, you know. That allows her to solve the problem of Kashmir, to understand Kashmir better, you know. And she makes a visit with her family to Kashmir. My wife, Rippi, was actually her base in the US. So, we were auditioning for the lead actress. And she flew from the US to India just for the movie. And she had a job in McKinsey. So, she actually left her job in the USA. She shifted to India just for the movie. Because she's a proud Kashmiri Pandit. And she wanted to, you know, give her a bit. She took a big risk. And she wanted to do this film. Because when we read the script, she was really happy. She was like, wow, I can do something for Kashmir. You said that this film is not a film. But it is a kind of a documentary for Kashmir to understand Kashmir's knowledge. And this is also a solution for Kashmir. So, Kashmir's solution for Kashmir has a very big step. And she was interrogated by Article 370-35A. So, your film is called Kashmir's Final Resolution. So, after watching the final resolution, what is the final resolution? And after watching the final resolution, what is the final resolution of Kashmir's Final Resolution? Absolutely, Taregura Ji. You know, when we wrote the script, Taregura Ji, then we had a round table conference. You know? And we used to write down all the minus points, plus points, what can be a solution, what can be practical. You know? And then we saw that Article 370, was a big block in the development of Kashmir. We came to the conclusion as filmmakers and writers. You know? So, of course, it's a brilliant step taken by the Indian government to abrogate Article 370. But the story is not finished, Taregura Ji. You know? It can be a place, a world-class place when all the people come together. You know? So, I think it's a very important step. Now, I think it is the job of the government. You know? People like us, you know, people like us, you know, the personalities of Kashmir, to tell the masses that this is a very good step. that it is a vital commitment. You know, I think it is the one thing that we have to be doing, you know, and that our body is a very good point. We have to be looking in our time. And if we have to add our energies, you know, you know, you know, फिल्म की एक बहुत बड़ी प्रीमियर जो है वो सिरी नगर में जा के लदाख में जा के करेंगे जी अफकॉर्स ताइब राजी ताइब राजी तो यू नो के हमारी फिल्म में जो जो मोर देन I think 90% पीपल आफ जमू किश्मी वो हमारी फिल्म है वो उनकी टोकल की फिल्म में शूट किया है श्री नगर में और वहां के लोकल पॉपलेशन हमें इतनी है कि कर्फ्यू के वक्ट भी हमारी शूटिंग होती थी तो प्रेमियर तो बहुत बड़ा होगा सब लोग रुके होएं फिल्म के लिए हमारी बहुत सारी प्रेस कॉंफरेंस भी हुई थी शूटिंग के दोरान और तभी लोग को लग रहा था कि वाओ कश्मी दे फाइनल रेजिलूशन और हमें तो निकलना है यह वाइलेंस से कॉफ्यू से तो एक फिल्म जो होती है ना ताहर कुराची वो एक कॉंवनमान को बहुत अच्छी तरह से चीजे समझाती है यह उनो सोचने पर मजबूर कर देती है और जब हम आपे शूट क अच्छी वेटेंगे कि यह फिल्म आये यह वाइन अच्छी तो एक बहुत बड़ा प्रेमियर तो जरूर होगा वह पर सेलिबरेशन भी होगी जरूर तो जो डाइस्पोरा यहां पर अमरीका, कैनड़ा, बरतानिया में रहता है इनके लिए भी कभी आप प्लैन करें कि इस फिल्म के प्रेमियर देकर आएं? बाइस्थ प्रेमियर तो अश्वरोड खी इसकी प्रेमियर दीज़ को टीनिया नेरे और इस हमिएक है अग्योड खी तो जाता है अभी प्लेसे सब्यां झायूण का बुक्तात सब्रूजा तो जो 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 खोना हैं जो अग्ता हम आपका बहुत बहुत कीम्ती होताँ आ आपका समय लेते रहें और आपसे बातचीत करते रहें ना सरफ इस फिल्म के हवाले से बलके आप फिल्म डारेक्टर, एक्टर और प्रोडूसर ही नहीं हैं एक आइडियॉल लॉजिकल परसनालिटी हैं आप चीजों को समझना चाहते हैं समाज को अच्छा से अच्छा रंग देना चाहते हैं आखर में इस फिल्म के हवाले से जो आपने और मैंने थोड़ी बातचीत की कोई बात मैं मिस्स कर रहा हूं और आप उसको एड़ान करना चाहें तो प्लीज अपने मैसेज को एड़ान कीजिए जी तागरा जी फिर्स्ट मैसेज इस के फिफ्ट ऑफ आपारे जो आपारे जो अडिए जी ताइस फिल्प स्ट्वा घ्यार कैसमीर मैसेज एड़लोप्र एंडियुलें अगरा जी जो टाहिए थांटरों डॉस्री चाहिए ग्षी के ऑड़ी नी श्यक्तार जी रिवा चाहिए बातरा जो टीफिल्ट डिवाओंने में यह उसक्त रिलिजिंस है वोल के, you know, we should co-exist, you know, मजा आता है, different cultures है, different ways है, you know, and any kind of extremism is bad, you know, अगर एक कोई football fan है, and he loves his club, but if he becomes an extremist, or extreme love उसने शो किया, उसके club को भी, you know, it becomes ugly, you know, So, I think any kind of extremism is not good, you know, we should be very moderate, हमें, you know, like, इंसां की फिलिंस के साब से, we should behave with each other, you know, making, So, I think, so, I think, so, हमारी film, it promotes the concept of Kashmiriyat, and, you know, we are waiting for people to watch the movie and get, To know more about Kashmiriyat, तार गुरा जी, बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया, और हम आपको आपकी फिल्म की तैयारियों पर भी, आपको मुबारक बात देते हैं, और पांच अगरस के शुब दिन पर भी आपको मुबारक बात देते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद के आज आपने हमें इतनी रात गए वक्त दिया. Thank you so much, and we are connected, you know, and I will share my thoughts, my ideas, and my projects. So nice of you, thank you very much, all the best to you, all the best to your wife, and all the best to your team, and your work is highly appreciated by Indian diaspora, either they live in Canada, or in the US, or Europe, or Australia, everywhere in the world, want to watch this movie, especially on this very auspicious occasion of August 5th. Thank you so much, all the best to you, all the best to your family is, all the best to your family, and I will share my thoughts on this.